हेलो गाइज, इस वीडियो में हम RBI assistant का जो notification है उसके बारे में डिस्कस करेंगे, कब तक आएगा और इसके साथ साथ इसकी एज लिमिट क्या होगी और प्री और मेंस का सिलेबस क्या होगा और सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, तो सबको हम इस वीडियो में डिटेल से डिस्कस करेंगे। शॉर्ट वीडियो है तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए अगर आपको सारी अपडेट लेनी है तो। तो गाइस सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एज लिमिट के बारे में। तो जो इसमें एज लिमिट है वो है बीस से मिनिमम आपकी उम्र चाहिए कम से कम इसमें। और जहाँ तक बात है प्री और मेंस का सिलेबस के बारे में, तो प्री और मेंस का जो सिलेबस है वो मैं आपको बता देता हूँ कि ये प्री का सिलेबस है, इसमें इंग्लिश में तीस क्वेश्चन आएंगे, मैक्सिमम तीस मार्क्स के होंगे, और न्यूमेरिकल एबिलिटी जो है उसमें पैंतीस क्वेश्चन आएंगे और पैंतीस मार्क्स के होंगे। इसी प्रकार से रीजनिंग के पैंतीस क्वेश्चन होंगे और पैंतीस मार्क्स के आपके होंगे। तो ये आप देख सकते हैं कि हंड्रेड क्वेश्चन है और हंड्रेड मार्क्स के हैं यहाँ पे। ये प्री का सिलेबस है। अब हम मेंस का सिलेबस बात कर लेते हैं और मेंस का सिलेबस आपके सामने ये है गाइस, आप जहाँ देख सकते हो कि इंग्लिश लैंग्वेज में चालीस क्वेश्चन है, चालीस मार्क्स के हैं। क्वांटी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में यानी मैथ है जो आपकी चालीस क्वेश्चन है, चालीस मार्क्स के हैं। और रीजनिंग में चालीस क्वेश्चन है, चालीस मार्क्स के हैं। कंप्यूटर नॉलेज की चालीस क्वेश्चन है, चालीस मार्क्स के हैं। इसी प्रकार से जनरल अवेयरनेस के चालीस क्वेश्चन है और चालीस मार्क्स के हैं। यहाँ हम बात करें दो सौ क्वेश्चन है और दो सौ ही आपके मार्क्स के हैं। तो गाइज ये प्री और मेंस के सिलेबस के बारे में एक अपडेट हो गई है। अब बात करते हैं हम notification के बारे में कि इसका notification कब आएगा। जो notification है गाइज वो बहुत जल्द आने वाला है आपका विद इन वन वीक, यानी कि विद इन वन वीक आपका notification आपको आपको देखने को मिल जाएगा विद इन वन वीक के अंदर। यानी कि आपका इसमें मैक्सिमम अगर ये गया तो ये मान लेना चार तीन चार फरवरी जा सकता है, उससे ज़्यादा नहीं जा सकता है, और उससे पहले पहले ये notification आ जाएगा। आज आपकी सत्ताईस जनवरी हो चुकी है, तो अब ये या मैं आपको गारंटी कह रखता हूँ कि वन वीक के अंदर अंदर आपका notification आपको देखने को मिल जाएगा। तो गाइस ये मेरी तरफ से आपके लिए एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें। इसके साथ साथ मेरा जो टेलीग्राम ग्रुप है यूपीएससी नॉलेज ग्रुप, किसी भी गवर्नमेंट जॉब की लेटेस्ट अपडेट के रिगार्डिंग, चाहे आपकी उसकी एग्जाम डेट हो, कुछ भी चीज़ हो, आप क्वेश्चन पेपर चाहिए तो सब कुछ आपको यूपीएससी नॉलेज ग्रुप पर फ्री में प्रोवाइड हम करा देते हैं, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। धन्यवाद गाइज, नमस्कार।